हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Rasu ki rasoi में। तो हमारे घर में आ गई थी ज़्यादा सी मटर, वो भी पापा ले आए थे। तो देखो अंकुरित निकल आए ना, तो वो चार पाँच दिन की रखी हुई हो गई, तो इसलिए अंकुरित उसमें निकल आए हैं। तो हमने सोचा क्या बनाएँ क्या बनाएँ, तो छोटी सिस्टर बोली matar ki kachaudi बना लो, तो उसने मटर छील दी, तो हमने कचौड़ी बनाने की कर दी तैयारी। तो इसके लिए ली हरी मिर्च, अदरक, हरी पत्ती और मटर को छील लिया है। तो चलिए अब चलते हैं मिक्सर में मटर को भर लिया है, ये मिक्सी में पीस लेंगे। इसके लिए लिए हैं कुछ मसाले। तो ये रहे कचौड़ी में डालने के लिए मसाले। तो इसमें डालेंगे गरम मसाला, धनिया और जीरा एक साथ रख दिया है, काला नमक, सरसों का तेल, लाल मिर्च पाउडर, अमचूर पाउडर, बेसन और नमक। तो बस इतने सब मसाले ले लिए हैं। अब चलिए उसको मटर को मिक्सी में पीस लेंगे। तो देखो मटर को पीस लिया है। तो देखो मटर पिस चुकी है। बहुत महीन ना हो ना मिक्सी में तो ना होने दीजिए, बस इतने ही काफ़ी है। चलो मटर को कर लिया है खाली। तो चलिए अब लेते हैं मैदा। इसके लिए लिए दो कटोरी मैदा। मैदा को अच्छे से छान लिया था छन्नी से। आप आटा से बनाना चाहो तो आटा से भी बना सकते हो। इसके लिए लेंगे अजवाइन। अजवाइन को अच्छे से हाथों में क्रश कर लेंगे और फिर अजवाइन को इसमें डाल देंगे। अब डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। बस इसमें दो ही चीज़ डालनी। अब डालेंगे सरसों का तेल। आपको रिफाइंड ऑयल डालना हो तो आप वो भी डाल सकते हैं, पर हम सरसों का तेल ही यूज करते हैं क्योंकि हमारा घर का स्पेलर है तो घर घर का ही तेल है। तो देखिए इतना अमाउंट डालना है इसमें कि लड्डू से बनने लगे। देखो बन रहे हैं ना लड्डू, बस आपको इतना ही तेल डालना है। देखो चलिए अब इसे करते हैं मारने की तैयारी। तो बस थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसे मार लेंगे। देखिए आटा मर चुका है, इसमें थोड़ा सा तेल डाल के और अच्छे से कर देंगे। तो ये देखो कितना अच्छा हो गया। अब इसे रख देंगे ढक के। अब चलते हैं गैस की ओर। तो रख दी है कढ़ाई, डाल दिया है थोड़ा सा सरसों का तेल। इसमें डालेंगे जीरा और खड़ी धनिया। अब डाल देंगे इसमें हींग। ये अच्छे से हो जाए तो अब डाल देंगे एक कटोरी बेसन जो लिया था ना पहले से, थोड़ा सा भून लेंगे, बस थोड़ा ही भूनना है, बाकी मटर के साथ भुन जाएगा। अब डाल दी है मटर। डाल देंगे इसमें काला नमक, सफ़ेद नमक, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर।
अमचूर पाउडर। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखो ये बनकर हो गया है अच्छे से रेडी। थोड़ा और चलाएंगे और देखो इसका कलर चेंज हो गया है ना, हल्का सा लाल लाल सा वैसे हो गया है। तो ये हो गया है मसाला बनके तैयार। अब कर देंगे गैस बंद। इसे कर लेते हैं कटोरे में खाली। तो देखो कर लिया है इसे खाली। देखो हो गया ना कितना सूखा सूखा, कितना गीला था, हो गया है बिल्कुल सूखा सूखा सा। अब ये बिल्कुल तैयार है अपने कचौड़ी बनाने के लिए। तो चलिए अब देखते हैं आटा को। देख लो आटा हो गया है, थोड़ा थोड़ा इसे मसल के और अच्छे से कर लेंगे। अब इसकी बना लेंगे छोटे छोटे बॉल्स। तो इसकी बना लिए छोटी छोटी बॉल्स। अब ले बनाएंगे आटा की लोइयाँ। तो देखो बस इतनी ही बनानी है। अब इसे अच्छे से ऐसे हाथों से प्रेस कर लेंगे, ऐसे ऐसे करके। अब इसमें रखेंगे एक बॉल। इसे दबाते हुए धीरे धीरे इसको बंद करते हुए देखना, बस ऐसे करके इसको अच्छे से दबा देंगे। इसको उर्से के ऊपर दबा देंगे। ऐसे आप हाथों से भी दबा सकते हैं इसके उर्से के ऊपर या प्लेट के ऊपर। देखो हो गई है बन के तैयार। देखना ऐसी दूसरी बना लेंगे। इसे अच्छे से बंद करना है कि तलते समय ये खुले नहीं, नहीं तो खुल जाएंगे तेल में तो तेल और खराब सा हो जाएगा। देखिए सारी बनकर हो गई है कचौड़ी रेडी। अब रखते हैं कढ़ाई। कढ़ाई में डालते हैं सरसों का तेल। आप रिफाइंड ऑयल में सेकना चाहें तो आप उसमें भी सेक सकते हैं, पर हम राई के तेल में ही इसे सेकेंगे। तेल इतना डालना है कि कचौड़ियाँ जब डालें तो कचौड़ियाँ डूब जाएं। तो चलिए तेल को कर लेते हैं चेक। बिल्कुल तेल बस इतना ही होना चाहिए कि थोड़ी थोड़ी सी बुलबुले बस उठे। अब डालते हैं अपनी कचौड़ियों को। देखो बिल्कुल डाल दी हैं। अभी पहले इसमें हमने तीन ही कचौड़ी डाली है। चेक कर लेंगे फट तो खुल तो नहीं रही हैं। इसे बिल्कुल धीमी आंच पे सेकना है। देखिए अब इसे पलट देंगे। सारी कचौड़ियों को अपनी पलट देंगे। देखिए अब बिल्कुल ये सेक के हो गई है, रेडी हो गई है ना लाल लाल। बस ऐसे ही सेकना है। ये पाँच से दस मिनट तक सिक जाती है। बिल्कुल धीमी आंच में सेकना पड़ता है तो इतना ही टाइम लग जाता है। तो देखिए चलिए निकाल लेते हैं। अब डालते हैं जो बची हुई कचौड़ियाँ थी वो डाल देते हैं अब कढ़ाई में। बस तेल इतना ही गर्म होना चाहिए, धीमा नहीं तो तेज में करेंगे तो ऊपर ऊपर जल जाएंगे और वो अंदर से सिकेंगी नहीं, क्योंकि ये मोटी होती है ना, ये बिल्कुल धीमी आंच में ही सेकी जाती है। दो से तीन मिनट सेकने के बाद इसे पलट देंगे। तो देखिए इसे पलट दिया था, ये हो गई है सिक के बिल्कुल रेडी।
सारी कचौड़ियाँ निकाल ली हैं, है ना? बिल्कुल एकदम दिख रही है ना, थोड़ा रेड रेड सी, बस इतनी ही सिक्के हो गई है रेडी। चलिए अब लगाते हैं प्लेट में आप सबके लिए। तो देखिए कितनी खस्ता और क्रिस्पी बनी है, आपको देख के ही पता चल रहा होगा। तो आपको हमारी कचौड़ी की रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप देख तो लेते हैं पर लाइक नहीं करते हैं, तो लाइक ज़रूर करिए। देखिए हम आपको एक तोड़ के दिखाते हैं, है ना? बिल्कुल एकदम खस्ता। आप भी खाइए और बनाइए और कमेंट में ज़रूर बताइए आपको हमारी कचौड़ी की रेसिपी कैसी लगी। ये लीजिए आप सबके लिए। चलिए हम भी चलते हैं अब खाने। मिलती हैं अगली वीडियो।